Hello welcome to let's Chem. तो आज हम क्या पढ़ेंगे, chemical bonding का अगला लेक्चर, जिसमें हम लास्ट बॉन्ड है जो हमारे पास coordinate bond, उसको अच्छे से समझेंगे कि कोऑर्डिनेट, coordinate bond होता क्या है और कैसे बनता है, ठीक है। इसके बाद आपका एक लेक्चर और आएगा जिसमें हम थोड़ा प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे और उसके बाद ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलो coordinate bond क्या होता है इसकी डेफिनेशन समझते हैं। ये होता क्या है, it is a type of covalency which involves one of the combining atom contributing both the shared electrons. मतलब हमारे पास इलेक्ट्रॉन शेयर होंगे, लेकिन जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो वो सारे वो जो हमारे पास इलेक्ट्रॉन शेयर्ड होंगे वो सिर्फ एक एटम के द्वारा कंट्रीब्यूट हुए होंगे। आई बात समझ, देखो it is a type of covalency which involves one of the combining atom contributing both the shared electron. मतलब जो हमारे पास शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे वो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक एटम द्वारा शेयर्ड हुए होंगे, ठीक है। That is a bond formed by a shared pair of electrons, a bond formed by a shared pair of electron with both electrons coming from the same atoms. मतलब जो हमारे पास शेयर्ड इलेक्ट्रॉन, शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, वो दोनों को दोनों इलेक्ट्रॉन, मतलब वो दोनों इलेक्ट्रॉन है हमारे पास जो कहाँ से आएंगे, एक ही एटम से आएंगे। आई बात समझ में? अभी भी नहीं आई तो चलो एग्जाम्पल से समझते हैं हम, ठीक है। तो अब पहले ध्यान रखना, सबसे पहले हमारे पास जैसे कोई भी एटम है, ठीक है, सिंपल बता रहा हूँ मैं एग्जांपल, इसको ज़्यादा सीरियस मत लेना क्योंकि मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ जिससे ये डेफिनेशन थोड़ा अच्छे से समझ में आ जाए। जैसे हमारे पास ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के पास दो इलेक्ट्रॉन है, होते छः इलेक्ट्रॉन है, मैं सिर्फ अभी दो इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब हमारे पास किसी को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, जैसे दूसरा ऑक्सीजन है यहाँ पे हमारे पास, अब कैसा भी बन सकता है, मैं सिर्फ एक एग्जांपल की बात, एग्जांपल ले रहा हूँ अभी यहाँ पे। एक ऑक्सीजन है, इसके बाद दो छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, मैं दो इलेक्ट्रॉन ले रहा हूँ अभी यहाँ पे, ठीक है, जो हमारे पास शेयर्ड होंगे, ठीक है। इसके पास एक दो तीन चार पाँच छः है हमारे पास, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे कौन सा बॉन्ड बनेगा, कैसे बॉन्ड बनेगा हमारे पास, coordinate bond कैसा बनेगा। तो ये दो इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, ये दोनों को दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर्ड हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, शेयर, शेयर किया ऑक्सीजन अपने दोनों को दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। तो हमेशा coordinate bond में सबसे पहली बात ध्यान रखना, एक पेयर शेयर होता है। एक क्या होता है, एक पेयर इलेक्ट्रॉन का एक पेयर शेयर होता है, और शेयर होता है तो सिर्फ और वो सिर्फ क्या होगा, एक ही एटम के, मतलब जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे वो सिर्फ और सिर्फ एक ही एटम से होंगे, मतलब दोनों से इक्वल शेयरिंग नहीं होगी। मतलब अगर ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा तो सिर्फ और सिर्फ यही ऑक्सीजन इसको दो इलेक्ट्रॉन देगा, ये इसको कुछ नहीं देगा। आई बात समझ में? मतलब हमारे पास कि बॉन्ड इन दोनों के बीच coordinate bond तब बनेगा जब एक एटम हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही एटम हमारे पास कंट्रीब्यूट करेगा शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को। आई बात समझ में? तो इसके वजह से जो बॉन्ड बनेगा हमारे पास वो होता है coordinate bond. तो यहाँ पे जो बॉन्ड बनेगा हमारे पास coordinate bond बनेगा। तो इसको दिखाते हैं इस साइन से, किस साइन से दिखाते हैं, इस साइन से दिखाते हैं इस बॉन्ड को, तीर वाले साइन से।
ठीक है, ये ध्यान रखना। तो ये हो गया ओ डैश ओ, तो ये बन गया हमारे पास ये, ठीक है। तो जिस तरफ डैश होगा मतलब इसने क्या कर रखा है, इसको दो इलेक्ट्रॉन कंट्री, इसको दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर रखे हैं भाई, तो इसी ने इसको दो इलेक्ट्रॉन शेयर करे, तो एक तीर का मतलब एक पेयर शेयर हो रखा है, एक तीर का मतलब एक पेयर शेयर हो रखा है। आई बात समझ में? तो ये ध्यान रखना। तो coordinate bond क्या होता है हमारे पास कि शेयर्ड होंगे हमारे पास इलेक्ट्रॉन, लेकिन किससे होंगे, सिर्फ और सिर्फ एक ही एटम से, और एक पेयर शेयर होगा हमारे पास, ठीक है। तो उसके वजह से बनता है हमारा coordinate bond. इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इसमें भी पर कंडीशन है हमारे पास, इलेक्ट्रॉन कौन से वाले शेयर होंगे, तो लोन पेयर शेयर होते हैं भाई। इसमें कौन शेयर होता है, लोन पेयर। अब आप बोलोगे लोन पेयर है क्या भला, ठीक है। तो लोन पेयर क्या होता है हमारे पास, जैसे मैं एन एच थ्री की बात करूँ, किसकी बात करूँ, अमोनिया की बात करूँ, तो नाइट अमोनिया कैसे कैसे बनता है, तो नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बैलेंस से, पाँच होते हैं, तो वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है। नाइट्रोजन को कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, नाइट्रोजन को चाहिए होते हैं तीन इलेक्ट्रॉन। तो वो क्या करता है, हाइड्रोजन के तीन इलेक्ट्रॉन को इसके साथ शेयरिंग कर लेता है भाई, इसके तीन इलेक्ट्रॉन के साथ क्या कर लेता है, शेयरिंग कर लेता है। तो ये इसके तीन इलेक्ट्रॉन ये हो गए। तो क्या करा यहाँ पे, हाइड्रोजन ने यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन लिया, इसने यहाँ से इसका शेयर करा, ये करा, और यहाँ पे नाइट्रोजन ने ये कर लिया ऐसे भाई, ठीक है। तो ये एन एच थ्री बन गया हमारे पास। ये देखो नाइट्रोजन ने एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर करा, एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर करा, एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर करा, तो नाइट्रोजन का हो गया हमारे पास वैलेंसी कंप्लीट, ऑक्टेट कंप्लीट हमारे पास आठ हो गए। हाइड्रोजन के भी हमारे पास दो दो हो गए, तो ये बन गया हमारे पास एन एच थ्री मॉलिक्यूल। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अब हमारे पास क्या होता है कि जो नाइट्रोजन के पास ये दो इलेक्ट्रॉन है, जो एक्स्ट्रा दो इलेक्ट्रॉन है, इन्होंने बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करा अभी तक नहीं करा, क्योंकि बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कितने कितने इलेक्ट्रॉनों ने करा, एक दो तीन, इन तीन इलेक्ट्रॉनों ने बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करा। तो अब आती है लोन पेयर की डेफिनेशन। क्या आती है कि ऐसे इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते, तो एक इलेक्ट्रॉन पेयर जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगा उसको बोलते हैं हम क्या, लोन पेयर। ये होता है हमारे पास क्या, लोन पेयर। आई बात समझ में? तो लोन पेयर कौन होगा, जो हमारे पास किसी एटम का जब तक ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ, किसी एटम का जब तक ऑक्टेट कंप्लीट नहीं हुआ, जैसे ही उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो गया उसके बाद हमारे पास अगर ऐसा कोई पेयर बचता है, इलेक्ट्रॉन का पेयर, जो हमारा बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता है आफ्टर क्या ऑक्टेट कंप्लीट होने के बाद, तो वो हमारे पास क्या कहता है, लोन पेयर कहता है, ठीक है। और यही लोन पेयर क्या होता है हमारे पास, यही लोन पेयर क्या बनाता है, coordinate bond बनाता है। हम हर कोई इलेक्ट्रॉन को शेयर नहीं कर सकते, हम हर कोई इलेक्ट्रॉन को शेयर नहीं कर सकते coordinate bond के लिए। आई बात समझ में? मतलब ये दो इलेक्ट्रॉन शेयर नहीं हो सकते, कोई से भी दो इलेक्ट्रॉन शेयर नहीं हो सकते, सिर्फ कौन से दो इलेक्ट्रॉन शेयर होंगे, जो कि क्या होंगे, लोन पेयर होंगे। आई बात समझ, लोन पेयर आपको समझ में आ गया होगा, जो हमारे पास बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता। अगर ऑक्टेट कंप्लीट हो गया हमारे पास, तब हमारे पास ऐसे कोई इलेक्ट्रॉन बच रखे हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर बच रखा है जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट नहीं हुआ होगा, तो वो होता है लोन पेयर। अब वो लोन, लोन पेयर हमारे पास coordinate bond बना सकते हैं। आ गई बात समझ में? तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी।
जैसे अब मैं एन एस थ्री के एग्जाम्पल लूँ, एन एस थ्री हमारे पास coordinate bond बना सकता है। तो एन एस थ्री क्या करता है, ये हमारे पास एन एस थ्री, इसके पास दो इलेक्-, एक दो इलेक्ट्रॉन है जो लोन पेयर है। तो इसने देखा एच पॉजिटिव, यहाँ पे क्या है, एक एच पॉजिटिव आया। एच पॉजिटिव का मतलब क्या है, एच पे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन। पॉजिटिव का मतलब वो इलेक्ट्रॉन भी उसने दे दिया, पॉजिटिव मतलब वो इलेक्ट्रॉन भी दे दिया। तो एच को कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए ऑक्टेट कंप्लीट होने के लिए, दो इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो ये दो इलेक्ट्रॉन एन क्या करेगा, इसको इसके साथ शेयर कर लेगा, जिसकी वजह से क्या बनेगा यहाँ पे हमारे पास एन एच फोर, जिसकी वजह से क्या बन जाएगा एन एच फोर, और ये हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज। तो इसको बोलते हैं क्या, अमोनियम आयन। इसका एक एग्जाम्पल है। तो ये भी हमारे पास क्या है, एक अमोनियम आयन। तो ये हमारे पास क्या है, अगर एक एन के साथ ये हम बना लेंगे, ये हो गया हमारे पास, ठीक है। तो ये हो गया एक अमोनियम आयन। तो अमोनियम आयन कैसे कैसे बना, इस, इसने क्या करा, coordinate bond बनाया एच के साथ, ठीक है। इसने अपने लोन पेयर को शेयर करा, तो यहाँ पे बन गया हमारा coordinate bond, तो ये बन गया हमारा अमोनियम आयन। तो एक एग्जाम्पल है coordinate bond का, ऐसा बन सकता है, ठीक है। अब आपको हाइड्रोनियम आयन भी पता होगा कि ओ एच टू ओ है हमारे पास, ठीक है। तो जनरली बनता है आपने एसिड बेस में, एसिड बेस चैप्टर जब पढ़ोगे तब आपको पत-, पता चल जाएगा। जैसे हम किसी एसिड को हम पानी में डालेंगे तो हमारे पास तुरंत हाइड्रोनियम आयन बन जाता है, क्योंकि एसिड क्या करता है, एच पॉजिटिव रिलीज करता है। और जैसे ही एच टू क्या देगा, देखेगा एच, एच पॉजिटिव को देखेगा, जैसे एच टू देखेगा एच पॉजिटिव को, ठीक है। तो ऑक्सीजन के पास लोन पेयर होते हैं, ऑक्सीजन के पास कितने लोन पेयर होते हैं बताओ जल्दी। तो ऑक्सीजन के पास होते हैं दो लोन पेयर। कैसे, क्योंकि ऑक्सीजन के पास होते हैं छः इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन ने तो बॉन्ड बना लिए, सिंगल बॉन्ड। इसके बाद इसका ऑक्टेट हो गया कंप्लीट। बचे कितने इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, जिन्होंने बॉन्ड नहीं बनाए। तो यहाँ पे हमारे पास एक लोन पेयर और दो लोन पेयर, दो लोन पेयर हो गया हमारे पास, ठीक है। तो ऑक्सीजन देखेगा एच पॉजिटिव को, फटक से इसको शेयर कर देगा इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो इसके वजह से यहाँ पे बन जाएगा coordinate bond, जिसके वजह से ये बनता है हमारे पास एस थ्री और पॉजिटिव। तो ये क्या बनता है हमारे पास, हाइड्रोनियम आयन, ठीक है। ये भी इसका एक एग्जाम्पल है, हाइड्रोनियम आयन। तो ये भी एक एग्जाम्पल है हमारे पास किसका, coordinate bond का, ठीक है। तो ये है हमारे पास। तो हमारे पास आपको समझ में आ गया होगा coordinate bond होता क्या है। हमारे पास लोन पेयर शेयर होंगे, कौन शेयर होगा, लोन पेयर, ठीक है। आई बात समझ में? तो आपको coordinate bond अच्छे से समझ में आ गया होगा। आपको अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अब इसके बाद आपकी लास्ट वीडियो आएगी इस चैप्टर की, जिसमें हम प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे और इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो कोई भी डाउट हो तो आप अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से पूछ सकते हैं, ठीक है। और इस वीडियो को जितने ज़्यादा बच्चों तक हो सके उतने बच्चों तक शेयर करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए धन्यवाद।